अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. मैं हूं जहां आरा, उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ Matar Chicken की रेसिपी शेयर करने वाली हूं। आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा अगर आप इस रेसिपी को फर्स्ट टाइम भी ट्राई करेंगे। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर Matar Chicken की रेसिपी आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। स्टोव के हाई टू मीडियम फ्लेम पर मैंने आयरन का कढ़ाई रखा है। अब मैं यहाँ पर 100 एम एल के करीब सरसों का तेल डाल देती हूँ। सरसों के तेल को हम अच्छी तरह से गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। जब हमारा तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा, मैं यहाँ पर एक छोटी चम्मच साबुत जीरा डाल दूँगी। इसी के साथ एक तेज़पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक छोटी इलायची हमें डालना है और साथ ही छः से सात लौंग, छः से सात काली मिर्च हमें डाल देना है। कुछ सेकंड के लिए हम इसे सौटे कर लेंगे। उसके बाद हमें यहाँ पर डाल देना है एक बड़ी प्याज को बारीक काट कर। प्याज को हम फ्राई कर लेंगे कलर चेंज होने तक। तो यहाँ पर देखिए प्याज का कलर चेंज हो चुका है। मैंने हाई मीडियम फ्लेम पर प्याज को फ्राई कर लिया है। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन के पेस्ट को हम स्टोव के लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन जो है वो चला जाए। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ ढाई सौ ग्राम चिकन क्यूब्स, यानी बोनलेस चिकन मैंने यहाँ पर इस्तेमाल किया है। इसे मैं दो मिनट के लिए भून लूँगी। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ पाउडर मसाले, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। सभी पाउडर मसालों को हम चिकन में भून लेंगे। तो यहाँ पर चिकन में मैंने पाउडर मसाले को अच्छी तरह से भून लिया है। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ चार से पाँच हरी मिर्च। इसी के साथ मैं यहाँ पर डाल देती हूँ टमाटर। एक मीडियम साइज़ के टमाटर को मैंने बारीक काट कर डाल दिया है। हाफ कप दही को मैंने अच्छी तरह से फेंट कर डाल दिया है। आधी चम्मच हमें गर्म मसाला पाउडर डालना है। आधी चम्मच हमें नमक डालना है। नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक डालिएगा। इन सभी को हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। टमाटर और दही पानी छोड़ेगा अभी, तो स्टोव के लो फ्लेम पर हम इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए पकाएंगे। तो यहाँ पर दस मिनट हो चुका है। आप देख सकते हैं चिकन भी पानी छोड़ा है और साथ ही यहाँ पर टमाटर और दही भी पानी छोड़ा है। इसी दौरान मैं यहाँ पर डाल देती हूँ एक कप हरी मटर। इसे मैं एक बार अच्छी तरह से मिला लूँगी और स्टोव के लो फ्लेम पर ही हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक मसाले से तेल ना छोड़ना स्टार्ट हो जाए, यानी चिकन, दही और टमाटर का पानी सूख ना जाए। तो यहाँ पर जो है पकते हुए चिकन को तकरीबन पंद्रह मिनट हो चुका है और आप देख सकते हैं पानी सूख चुका है, मसाले का ग्रेवी आप देख सकते हैं। इसी दौरान मैं यहाँ पर डाल देती हूँ एक चम्मच कसूरी मेथी। इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छी आती है। फिर से हम मसाले के साथ इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे और फिर से हम इसे पकाएंगे दो से तीन मिनट के लिए स्टोव के लो फ्लेम पर।
तो लीजिए फ्रेंड्स, चिकन को पकते हुए तकरीबन 20 मिनट हो चुका है। मसाले से आप देख सकते हैं तेल भी छोड़ने लगा है। दही का पानी, चिकन का पानी और टमाटर का पानी अच्छी तरह से सूख चुका है। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ ग्रेवी के हिसाब से हाफ कप पानी। आप चाहें तो इस तरह से सूखा सा भी रख सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा मसालेदार बना रही हूँ तो इसलिए मैंने हाफ कप पानी डालकर इसे मैं दो मिनट के लिए पका लेती हूँ। इसी दौरान मैं यहाँ पर हरे धनिया को बारीक काट कर डाल देती हूँ। इसे भी मैं अच्छी तरह से मिला लूँगी और स्टोव के लो फ्लेम पर हम इसे दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे। उसके बाद हमारा Matar Chicken बिल्कुल बनकर तैयार हो जाएगा। तो लीजिए फ्रेंड्स, माशाल्लाह से हमारा Matar Chicken बिल्कुल बनकर तैयार है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। अब मैं यहाँ पर स्टोव को ऑफ़ कर लेती हूँ। इस Matar Chicken को आप रोटी पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर दाल चावल, खिचड़ी या फिर पुलाव के साथ भी आप इसे खा सकते हैं। कितना डिलीशियस दिख रहा है आप देख ही सकते हैं और इसे बनाना कितना आसान है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की Matar Chicken की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ में बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिए, उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर सबसे पहले पहुंचेगी, आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।